तो इसमें बात करने वाले हैं म्यांमार और थाईलैंड में। जी हाँ दोस्तों, न्यू वैकेंसी आ गई है। अब ऐसे में आप किस तरह से इसमें अप्लाई कर सकते हैं, देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट वीज़ा फ्री आपको देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पर जो कि ये थाईलैंड प्रोजेक्ट के लिए है। इसके अलावा दोस्तों सीवी सिलेक्शन इसमें रिक्वायर्ड किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपके पास इसमें एक स्किल रहना चाहिए कंप्यूटर ऑपरेटर का, जिसमें आप सैलरी देख सकते हैं कुछ इस तरह से पच्चीस से तीस हज़ार रुपये, जो कि थाईलैंडियन आपको वहाँ का करेंसी देखने के लिए मिलता है थाईलैंड का। और इंडियन रुपीज़ में आपको करीब करीब साठ से सत्तर हज़ार रुपये आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके अलावा आप देख सकते हैं इसमें रहना खाना फ्री आपको देखने के लिए मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, अब काफ़ी लोग यहाँ पर पूछ रहे होंगे कैसे अप्लाई करना है, इसके अलावा यहाँ पर क्या प्रोसेस है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दें, इसमें ई सी आर या फिर ई सी एन आर दोनों टाइप के पासपोर्ट मान्य रहेगा। इसके अलावा कुछ जानकारी जैसे कि हिंदी और इंग्लिश आपका ज्ञान होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जॉब में देख सकते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर का है, तो इसका काम यही है दोस्तों, आपके पास नॉलेज रहना चाहिए। और यहाँ पर ड्यूटी टाइम आपको बारह घंटे प्लस आपको रहना खाना, इसके अलावा आने जाने का खर्चा और रिटर्न टिकट कंपनी द्वारा दिया जाएगा। तो कुछ इस तरह से इस वैकेंसी का फैसिलिटी है दोस्तों। आप यहाँ पर इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों ये ऑफलाइन वैकेंसी है, जो भी एजेंट या फिर एजेंसी होती है वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और आपको इसमें ठीक ठाक सैलरी जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया दोस्तों, आपको साठ से सत्तर हज़ार रुपये देखने के लिए मिल जाएगा। तो हमें उम्मीद आप समझ गए होंगे दोस्तों, जो लोग भी यहाँ पर Thailand country में जाना चाहते हैं तो वह सभी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यदि आपके पास कंप्यूटर ऑपरेटर का सर्टिफिकेट है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जब कोई भी कंपनी किसी भी प्रोजेक्ट में हायर करती है तो दोस्तों आपके पास एक प्रामाणिकता रहनी चाहिए कि आपने यहाँ पर यह कोर्स किया है, तो उस सर्टिफिकेट की मदद से आप उसको साबित कर सकते हैं। तो हमें उम्मीद आप समझ गए होंगे कौन सी वैकेंसी है और किस तरह से आपको इसमें अप्लाई करना है, कितना सैलरी है, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा। इसके अलावा आने वाली कुछ वैकेंसियाँ दोस्तों आपको काफ़ी इजी अप्लाई प्रोसेस देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जो कि गवर्नमेंट है वह भी इसमें यहाँ पर हाथ इन्वॉल्व करने वाली है। तो चलिए आपको बताते हैं नेक्स्ट वीडियो में।